इस चैनल को देखने वाले सभी दर्शकों को मेरी और से बहुत-बहुत स्वागत आज मैं 10 क्लास का वीडियो लेकर आया है छेत्रमिती का वीडियो इसके पहले पार वन का वीडियो मैंने बना दिया है उसको आप लिंक में देख सकते हैं इसमें भी लिंक मिल जाएगा तो आ आज मैं पार्ट 2 का वीडियो बना रहा हैं आप अच्छी तरस से इससे देखिए इसमें कॉं-कॉं-कों के सवाल है और इसको हम किस तरसे बनाते हैं तो देखिए this इसमें कोशन है यह परिशन करें चार का है च्छत्रमिति का है पाट्व का विडियो देखें किसी भी घं में तलों भुजाओं तथा सिर्श बिंदूओं की संख्या को लिखो कोशन देख रहा है कि किसी भी घं में तलों भुजाओं और सिर्श बिंदूओं की संख्या को लि हम इसको A, B, C, D नामंगन कर देते हैं E, F, G, H तो आप इसको देख करके बता सकते हैं इसमें तलों की संख्या कितनी होती है इसमें तलों की संख्या 6 होती है कैसे देखें यहां पर A, B, C, D उपर का तल नीचे E, F, G, H दो तल हो गया तीसरा तल A, D, H, E, चौथा तल B, C, G, F ठीक है और एक इधर का D, C, G, H आए एक उधर का A, B, F, E तो इस तरह से 6 तल होते हैं तो लिखेंगे घान में तलों की संख्या तलों की संख्या बराबर 6 अब नाम लिखने की आवशक्ता नहीं है अब अगर लिखना होगा तो इस तरह से आप लिख दीजेगा अगर कभी दोस्तन पूछा जाए उसके बाद करता है भुजाओं की संख्या कितनी हो तो आप भुजाओं की संख्या बराबर भुजाओं की संख्या बराबर बार अब पूछा जा रहा है सिर्स बिंदू तो सिर्स बिंदू देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ तो घं में सिर्स बिंदू कितने होते हैं घं में सिर्स बिंदू की शंख्या कितना काउट कीए इस तरह से इसका आंसर हम लिख सकते हैं तूसरा नमर कुस्सन है यह दो नमर का कुस्सन था अब तीसरा नमर है एक घर की लमाई चौड़ाई और उचाई तीनों तेजिया मीटर में उसमें रखा जाने वाला सबसे बड़ा गंडा की लमाई निकाल जैसे यह घर है लमाई चौड़ाई मुचाई इसका दिया हुआ है तो इस घर में सबसे बड़ा डंडा Нध सबसे लमबा डंडा रखा जाता है इसको हम विकण का तो इसका मतलब है कि घंड का विकर्ड अगर हम निकाल लें तो निश्चित रूप से हम निकाल सकते हैं कि इसमें सबसे बड़ा लंबा तंडा रखा जो जाएगा उसका लंबाई कितना होगा तो सबसे पहले घर का लंबाई कितना किया हुआ है लिख लेंगे पांच मीटर घर का चोड़ाई जार मीटर और घर का तुछाई तीन मीटर किसलिए घर में रखा जाने वाला सबसे बड़ा दंडा विकन का सूत्र होगा लंबाई स्क्वार जोट चोडाई स्क्वार जोट जुटाई स्क्वार अंदरूट लंबाई के जब्रेट पांच का होली स्क्वार प्लस चार का होली स्क्वार प्लस तीन का होली स्क्वार अंदरूट 25, 16, 9 अंदरूट 25, 25 अंदरूट तो इसको कर सकते हैं इसको 25 को 525 कर देंगे आप एक इसम से बाहर निकाल लेंगे रूट तू अंदर जाएगा तो इतना सेंटीमीटर बड़ा लंबा डंदा इसमें रखा नीटर में है इसलिए यहां पर मीटर देंगे ठीक है तो यह हो गया इसका पर देना यहां उसका इसक अधीन के एक तल का सब्सक्राइब यहां पर हम देखते हैं त यह क्या हो जाता है बर्द हो जाता है तो इसे के हिसाथ यहां से हम यहां पर इसको बनाई है लिखेंगे उस नमर चार है घान का एक तल काट शेत्रफल दिया हुआ है 64 बर्ग मीटर ठीक है अब घान का एक तल काट शेत्रफल होता है वो भुजा इस्पाइर होगा चोंकि बर्ग होता है तो भुजा इस्पाइर बराबर 64 या भुजा बराबर अंडर रूट 64 या भुजा बराबर 8 मीटर ठीक है एक मीटर निकल गया इसका एक भुजा अब घान का आईतन पूछा जागा ठीक है इसलिए घान का आईतन बराबर मुजा का होल व्सके का होल क्यों करें चोंसर पुना इसको हम एह गुना एदू से फ़िए गुना आज कर लेते हैं कि शिस्टी को ना ना जिए कि पांसोपावन हम मीटर इसका मतलब इसका आएतन हो गया पांसोः थाम मीटर और यही अब देखिए वाच नमबर का एक तलाब को खोत कर 240 घं मीटर मिटी निकाला गया है यहां दियाँ और गहराई आठ डेसी मीटर दिया है यहां ध्यान से यहां मीटर है यहां-डेसी मीटर तो लम्माई निकाल तो यहां पर चाहेंगे इसका लमाई भी मीटर में ही निकले क्योंकि इसका आयतन के गहन मीटर में दिया है इसको ख्या लखना पड़ेगा तो सबसे पहले देखिए यहां पर तालाब का तालाब का चवड़ाई बराबर कितना दिया है दो मीटर तालाब का गहराई बराबर आठ गहराई कितना दिया है तो आठ डेसी मीटर अच्छा डेसी मीटर को मीटर में बदल लेगे तो 0.8 मीटर जान दिजाएगा 10 से डिवाइड कर लिजिएगा 100 मीटर में बदल जाएगा कि तालाब का लंबाई पुछा जा रहा है लंबाई बराबर फा चुकि तालाब का तालाब से निकाला गया मिट्टी का आइकन कितना अइतन मिट्टी निकाला गया तो दोसो चालिस भर्ग गन मीटर यहां मिटर इतना मिट्टी निकाला गया को कि तलाव का आईतन जो है लंबाई गुना चौडाई गूचाई मीड़ी अब देखिए इसमें लंबाई तो बैठाने सकते हैं निकालना है चौडाई वैठा देंगे दो और उचाई बैठा देंगे 0.1 उचाई नहीं बल्कि इसको गहराई हम बोल सकते हैं तलाब से निकाला गया मिट्टी गहराई है यहां पर गहराई दे देते हैं उससे को दिपर नहीं है गहराई 240 या लंबाई बरावर निकल जाएगा दिवाइड़ बाई 2 इंटू 8 इंटू 10 यहां पर चुकि दसमला भटाना पढ़ेगा अब इसको आठ तिया 24 काट देते हैं इसको भी काट देते हैं 15 बार में इसलिए लंबाई बराबर निकल के आ लिए 15 गुना 10 बराबर 150 नीट्र आता ताला का लंबाई बराबर 150 मीटर और यही हो दिया अब देखिए 6 नमार खान का पिकर्ण अगर दिया हुआ है तो घं के समगर तल का चेत्रफल निकाल तो देखिए खान का पिकर्ण दिया हुआ है यह घं है घं आप जानते ही है इसका बिकर्ण दिया हुआ इसकी नमा में है यह घं का लंबाई दिया हुआ है यह घं का लेगी तो घं का लिकर्ण चार रूट थ्री सेंटीमीटर ठीक है अब धन के पिकर्ण का एक सूत्र हमको मालूम है इसके पहले वाला विडियो में हम पूरा सबका सूत्र लिख वाये थे तो धन का विकर्ण का सूत्र होगा रूट थ्री गुना एक हुजा बेढ़ा देंगे बरावर फोल रूट थ्री प्रूट 3 इसके अभी काट सकते हैं एक भुजा निकल के आ गया चार सेंटीमीटर अब क्या पूछा रहा है घं के समग्र तल का चत्रफल इसलिए घं के समग्र तल का चत्रफल बताइए इस तरसुत्र क्या है सिक्स इंटू घं मंतल्क का उलिडियर्पन इस चत्रफल है और स्नेंटीमीटर की समग्र ताल है तो बर्ग सेंटीमीटर इसको अंसर निकले कि अब देखिए पूसर नमर सेवर्थ, इसमें क्या कर रहा है कि घं के सभी भुजाओं का योग करिएगा, सभी भुझाओं का योग 60 संग्जिमीटर हो तो घं का आयतन कितना होगा, अब हम थोड़ा देर पहले बता रहे हैं कि घं का अगर सभी भुजाओं का योग बोल रह तो प्रस्टना नुसार 12 कुना एक भुजा बराबर कितना है देखे सभी भुजाओं का योग यानि एक भुजा को 12 कुना करें को 12 भुजा होता है बराबर भुजा होता है तो सभी भुजाओं का योग 60 cm है लिख लेंगे एक भुजा हमको पहले निकालना पड़ेगा इसलिए एक भुजा बराबर 60 divided by 12 5 cm आ गया एक भुजा बराबर 5 cm ठीक है अब क्या पूछा जा रहा है यहां पड़िए 12 से खान का आयतन को निकाले आतब गान का आयतन बराबर बाता यह गया होता है भुजा का होल क्यूप बोलिए पांच का होल क्यूप बराबर 5 गुना 5 गुना 5 25 गुना 5 एक यह 25 हग सेंटी मीटर और यह हो गया इसका आणसर अब देखें पुस्चा नमर क्यूचत नमर आठ कुस्ट नमर आठ में क्या कहा जा रहा है कि यदि किसी घ्ण के संपूर्ण प्रिष्ट का चले दोसो शॉल्ला बर्ग सेंटिमीटर हो तो आइतन निकालो तो एक भुजा तो निकालना ही पड़ेगा तो देखिए दिया गया है दिया गया है कि घ्ण का संपूर्ण सेंटिमीटर है अब देखिए घ्ण का संपूर्ण प्रिष्ट का चरपक 6 इंटू भुजा अभी तुरत हुआ था बराबर दोसो शॉल्ला या भुजा का हॉल स्कॉर्ण बराबर दोसो शॉल्ला को 6 से दिभाइट करेंगे इस लिए भुजा का हॉल स्कॉर्ण बराबर 36 या भुजा निकाल लेंगे पहले भुजा बराबर 36 अंडर रूप या भुजा बराबर 6 से दिभाइट है वेकिन पूछा क्या है यहां पढ़िए पूछा है आईता निकाल है इसलिए घ्ण का आईतन बराबर भुजा का हॉल क्यूप बराबर 6 गुना 6 गुना 6 चोचक 36 अब गुना 6 कि दोसो सुल्लर घ्ण सेंटी मीटर ठीक है अब देखिए एक चीज़ यहां सिखने को मिलता है कि संपूर्ण प्रिष्ट का किसी भी घ्ण के संपूर्ण प्रिष्ट का चेत्रफल का जो संख्यात्मक मान है अगर दोसो सुल्ला होता है तो इसका देखिए आईतन का भी संख्यात्मक मान सेम आता है तो तब हम इसको तुलना करके निकालेंगे तो वहां भी अंसर आपका एक भुजा आएगा छे सेंटीमेटर आएगा क्योंकि छे सेंटीमेटर ही एक ऐसा भुजा की लंबाई है जिसमें की आईतन और उसका संपूर्ण प्रिष्ट कच्छेत्रफल का मान दोनों समान अब देखिए एक संपूर्ण चौपाल का आईतन दे दिया है 432 घं सेंटीमेटर उसे दो समान आईतन वाले घं तयार किया गया तो परते घं का एक तुजा की लंबाई है तो ध्यान दिजिए कि अगर कह रहा है कि एक संपूर्ण चौपाल जब ऐसा बोला गया तो इसका मतलब यह क्या ह दोनों घं बन गया और यह भी घं बन गया ठीक है बात समझना आगे तो अब यह जो चौपाल है इसका संपूर्ण प्रिष्ट कर्ष तरफष नहीं एक चौपाल का आईतन दिया है इसका आईतन कितना है पूरे का देखिए पूरे का आईतन जबान यहां पर हम लिखें तो तो चौपाल का आयतन मरावर 432 घन सेंटिमीटर अब बीचो बीच जब दो खागों में इसको काटा गया रहा है तो लिखेंगे यदि चौपाल को चौपाल को मध में बराबर खागों में बराबर खागों में काटा जाए काटा जाए तो परतेग घन का आयतन बराबर 432 को दिवाइड कर देंगे तू से तो कि आधागा आयतन में बढ़ जाएगा ठीक है यहां बोल दिया गया है कि घन का एक गुजा निकालो यानि वो घन तयार हुआ है जब दो खुड़ा में कारजिया है काट लेंगे दोसो सुल्ला बराबर दोसो सुल्ला घन सेंटी मीटर ठीक है घन सेंटी मीटर इसका आ गया अब यह चुपिक परतेग घन का आयतन होगा बराबर दोसो सुल्ला या घुजा का हॉल क्यूं बराबर छे का हॉल क्यूं ठीक है दोनों तरब क्यूं क्यूं भणा दीजे बुजा बराबर का एक बुजा बराबर 6 संटिमेटर और यही इसका अब देखिए टेन नमर सब्सक्राइं के पर्देख भुजा के लगाए 50 प्रतिसत कम कर दी जाए तो पर्थम खान और नया घन के आयतन का अनुपाद कितना होगा है तो यह जो छोटा घन बना यह नया घन होगा और यह पर्थम घन पर्थम घन और नया घन का आयतन का अनुपाद पुछा जाता है तो माना की पर्थम घन का एक भुजा बराबर एक सेंटीमीटर मालिया कि यह सेंटीमीटर इसका है इसलिए इसका आयतन निकालने इसलिए पर्थम धान का आयतन बनाबर भुजा का हॉल क्यूब बनाबर एक्स का हॉल क्यूब धान सेंटी मीटी अब चलिए भुजा क्या किया है इसका 50% घटा दिये यहां देगे लिखा है कि 50% काम करती है तो तो नया घं के लिए अब बुलिए नया घं में क्या भुजा 50% घटा दिया तो 50% घटा दिया तो लिखेंगे नया घं के लिए भुजा कितना हो जाएगा तो देखेंगे एक्स माइनस एक्स का 50% क्योंकि उफिप्टी परसेंट उसको घटा दिया है काट लेंगे इसको एक्स माइनस एक्स पटे टू इसका लिए अब कराएं कि जो पुराना घं है और नया घं है इसका अनुपार निकाल लेगे देखेंगे पर्थम घं घं का इसका अनुपार निकाल लेगे देखेंगे तो अनुपार नया घं का आयतन का आयतन का इसके अब करों कि तो यहां पर थे इसका अपर एट से इसको मटिप्लाइब करना पड़ेगे ठीक है, तो हमारा 8 क्या होगा, खत्म हो जाएगा तो यहां पर क्या आ रहा है, 8 x3 आनुपात यहां पर x3 आ रहा है ठीक, अब x3 x3 कट जाएगा, यह आ जाएगा 8 आनुपात वहाँ इसका मतलब 8 आनुपात ए, इसमें आगर 8 घं सेंटीमेटर आयतन होगा मतलब इतना अनुपात इसका आ जाए इस तरह से आज का वीडियो यहीं समात होता है वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर करें और अन्य विद्यार्थियों को भी सेयर करें ताकि वो भी इसका लाव उठा सेकें थैंक इंग